हेलो गाइज दिस इस रित्व एंड वेलकम टू टीचिंग लेर्निंग आज की इस वीडियो में चलिए देख लेते हैं कि सीसे उनिवर्सिटी की तरफ से किन किन कोर्सिस की डेट शीट जारी की गई है और इसके साथ सा सीसे उनिवर्सिटी की क्या लेटेस्ट अपडेट है तो आज की इस वीडियो को फुलो लासक जरूर देखेगा वीडियो आप सब के लिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट है वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना चानल को सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने भी तक नहीं किया है साथी बैल आइकन को प्रेस कर लेना ऐसी और वी वीडियो के लिए तो चलिए आज की वीडियो फिर स्टार्ट कर लेते हैं गाइस कल शाम को CCS उनिवर्सिटी की तरफ से आप लोगों के ट्रडिशनल कोर्सिस की डेट शीट जारी की गई थी ओर सेमेस्टर की और फिर आप लोग यह पूछ रहेते कि मैम प्रोफेशनल कोर्सिस की डेट शीट कब आएगी तो देखें आप लोगों के प्रोफेशनल कोर्सिस की हो उनमें फर्स सेमेस्टर की डेट शीट नहीं होगी क्योंकि फर्स सेमेस्टर के अभी तक एग्जामिनेशन फॉर्म फिल नहीं हुए है तो उनकी डेट शीट एग्जामिनेशन फॉर्म फिल होने के बाद अलग से जारी की जाएगी इसके अलावा और जो भी यह आपर जिन जिन कोर्स की जारी की गयी है उनके बारे में यहाँ पर मैं बता देती हूं जैसे बी बी ए की डेट शीट जारी हुई है BCA की हुई है, BLLB 5-year का course, BECOM LLB 5-year course, BJMC, BWOG, BSC Computer Science, BSC Home Science, BSC Home Science, Clinical and Nutrition, BPES, BSC Jewelry Design, BLI Science, MJMC, MIB, MBE, MSC Biotechnology, MSC Biochemistry, MSC Microbiology, MSC Bioinformatics, MSC Computer Science, MSC Home Science, MSC Human Development, MFA, MTech Biotechnology, BTEC, MBA in CS and Civil, MPEAS, MLI Science, इन सारे ही courses के जो भी ओर semester आप लोगों के होते हैं, उन सब की date sheet जारी हो चुकी है, और यह जो date sheet आई है, इन सारे courses के 8 semester की, वो main exam और आप लोगों के back exam दोनों के लिए है, ठीक है, back की अलग से कोई date sheet नहीं आएगी, यही वाली आप लोगों की date sheet है, इसके अलावा बात कर लें, आप लोगों की exam date के बारे में, तो आप लोगों के exam 17 February से start हो जाएंगे, तो आप सभी अपने exam की तयारी को मजबूत कर दे, अब बात कर लें, आप लोगों के exam के time duration के बारे में, तो exam आप लोगों का डेड़ घंटे का रहेगा, सभी का, किसी एक courses का नहीं, सभी का डेड़ घंटे का रहेगा, दो shift में आप लोगों के exam कराये जाएंगे, shift की timing यहाँ पर कुछ यह रहेगी, पहले shift आपकी 10 से लेके साड़े 11 की रहेगी, और दूसरी shift आपकी 1 से लेके धाई बजे की रहेगी, ठीक है, second shift आपकी 1 से लेके धाई बजे की रहेगी, तो लिए आप लोगों को एक बार date sheet दिखा देती हूँ, देखें, यह आप लोगों की date sheet है, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जो exam है, वो 18 तारिक से शुरू है, कुछ courses के exam 18 से है, कुछ courses के exam 17 तारिक से है, यह देखें, timing वही है, जो मैंने आपको बताया है, कि 10 से साड़े 11 और 1 से धाई बजे की, तो वाइस यह जो आपकी date sheet है, वो कुल 28 pages में है, जिन जिन courses का मैंने नाम बताया हूँ, उन सभी की date sheet यहाँ पर आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी, 28 pages की date sheet है, अपने course और semester के हिसाब से, दोनों का link मैंने description box में दिया हुआ है, और अगर यहाँ पर कोई ऐसा student देख रहा है, इस video को जो traditional courses related है, तो उसको भी उनकी जो और semester की date sheet है, traditional courses वाली, वो teaching और learning के instant facebook के page पर ही मिल जाएगी, दोनों का link मैंने description box में दिया हुआ है, guys यह हमारी दूसरी update है, और यह update आप लोगों के result से related है, आप लोगों का एक competition हुआ होगा, राश्ट्रे परियावरन युवा संसद प्रतियोगिता 2022, तो उसका जो result है, यहाँ पर declare कर दिया गया है, यह winners के नाम है, आप लोगों देख सकते हैं, यहाँ पर 8 बच्चे जो हैं, वो winners हैं, अगर आपने यह exam यह प्रतियोगिता में participate किया था, तो आप लोगों चख कर स बाइ, तेक केल